हेलो Friends, आज हम बात करने वाले जो हमारे पास मोबाइल फ़ोन है Infinix Note 30 5G mobile phone और वहीं दूसरी तरफ है हमारे पास Infinix Note 40 Pro 5G mobile phone. करने वाले इन दोनों मोबाइल फ़ोन के अंदर जो इसकी जूमिंग क्वालिटी है उसका टेस्ट देखेंगे, कितनी दूर तक कौन सा जूम करता है और कितनी अच्छी क्वालिटी देता है फ़ोन। तो करेंगे इन दोनों मोबाइल फ़ोन में कैमरा जूमिंग कंपैरिजन। बाकी चलते हैं वीडियो की ओर।
तो फ्रेंड जैसा कि आप देख सकते हैं, एक तरफ है हमारे पास Infinix Note 30 5G mobile phone और वहीं जो दूसरी तरफ है हमारे पास Infinix Note 40 Pro 5G BMW edition racing grey colour में। तो फटाफट इन दोनों मोबाइल फ़ोन में हमने camera एक्टिव कर लिया है, कर लेंगे इसके अंदर कैमरा zooming test. जैसा कि आप देख सकते हैं दोनों ही फ़ोन में जो है मैंने विदाउट जूमिंग में एक फ़ोटो क्लिक कर दी है, ठीक है ना। एआई और विदाउट एआई में भी फ़ोटो वगैरह क्लिक करेंगे। तो अभी जो है हमने विदाउट एआई में फ़ोटो क्लिक करी है, इसके बाद मैं थोड़ी सी जूमिंग कर लेता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं टू एक्स तक जूमिंग कर ली है और दोनों में ही मैं टू एक्स तक की जूमिंग करके जो है फोटो वगैरह क्लिक कर लेता हूँ। इसके बाद देख सकते हैं मैंने फाइव एक्स की जूमिंग कर ली है दोनों में ही, ठीक है। और दोनों में ही फाइव एक्स की जूमिंग करके मैंने कुछ फोटोज़ और क्लिक कर लिए हैं, ठीक है। और ए आई मोड में भी मैं फाइव एक्स में कुछ फोटोज़ वगैरह क्लिक कर लेता हूँ। जैसा कि अभी आप देख सकते हैं ए आई मोड को एक्टिव करके भी मैंने दोनों में फ़ोटो क्लिक कर लिए। इसके बाद जो है हम थोड़ा सा और जूम करेंगे, ठीक है। जैसा कि आप देख सकते हैं सेवन एक्स तक जो है मैंने और जूम कर लिया है और इसके बाद जो है मैं सेवन एक्स में जो है मैं फ़ोटो क्लिक कर लेता हूँ। और अभी भी आप देख सकते हैं आपको थोड़ा सा डिफरेंस पता चल ही रहा होगा, ठीक है ना। कैमरे में जैसे ही हम फोटो क्लिक कर रहे हैं तो हमारा जो Infinix Note 40 Pro 5G mobile phone है उसकी क्वालिटी मुझे ज़्यादा बेटर लग रही है Infinix Note 30 5G mobile phone की। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने टेन एक्स में दोनों में ही फोटो क्लिक कर लिया, ए आई मोड और विदाउट ए आई मोड को एक्टिव किया। दोनों ही फ़ोन के अंदर जो है मैंने फ़ोटो क्लिक कर ली है और दोनों ही मैं फ़ोटो आपको दिखा देता हूँ। देख सकते हैं दोनों की camera क्वालिटी आप देख सकते हैं किसकी बेटर लग रही है। दोनों की camera क्वालिटी में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन कलरिंग वगैरह और थोड़ी इन्हेंसमेंट जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है जो हमारा Infinix Note 40 Pro 5G mobile phone है उसके अंदर। आपको किसकी camera क्वालिटी अच्छी लग रही है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बाकी देख सकते हैं काफ़ी सारे फ़ोटोज़ हैं, काफ़ी अच्छे फ़ोटोज़ हैं और इसकी जो डिस्प्ले है वो एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है आपको, उसकी वजह से थोड़ा सा और बेटर देखने को मिल रहा है। और camera भी मैंने अलग से जो फोटोज़ वगैरह भी क्लिक करके देखे हैं उसके हिसाब से भी जो Infinix Note 30 है उसकी camera क्वालिटी कुछ खास अच्छी नहीं। चलिए अब वीडियो के सेक्शन में आ जाते हैं और देख लेते हैं दोनों ही फ़ोन्स के अंदर वीडियो क्वालिटी। दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आप टू के वीडियो तक सपोर्ट कर सकते हैं। टू के वीडियो जो है आप वीडियो वगैरह शूट कर सकते हैं। दोनों में ही हम देख सकते हैं जूमिंग वगैरह करके दिखाएंगे और वीडियो को भी एक्टिव कर लेते हैं और मैं आपको दिखाता हूं कि आप जो है वीडियो के सेक्शन में कैसी क्या क्वालिटी मिलती है, कैसी क्या जूमिंग मिलती है। बाकी दोनों फ़ोन में एक चीज़ थोड़ी डिफरेंस है, हमारा जो Infinix Note 40 Pro 5G mobile phone है उसके अंदर आपको अल्ट्रा इन्हेंस्ड मोड मिलता है जिसे हमने एक्टिवेट नहीं किया है, ठीक है ना। और बाकी रिकॉर्डिंग मैंने देख सकते हैं दोनों ही फ़ोन में एक्टिव कर दी है और जूमिंग कर लेता हूँ दोनों ही फ़ोन में, जैसा कि अभी आप देख सकते हैं टू एक्स तक मैंने जो है जूमिंग कर ली है। फिर Infinix Note 30 में जो है मैं थोड़ा सा और जूम बढ़ाता हूँ, फाइव एक्स तक जूमिंग ले जाता हूँ। और इसके अंदर भी देख सकते हैं Note 40 जो हमारा फाइव जी है उसके अंदर भी मैंने जूमिंग बढ़ा दी है।
सिक्स एक्स तक जूमिंग हो गई है, सेवन एक्स तक जूमिंग, एट एक्स तक और ये टेन एक्स तक जूमिंग हो चुकी है। और इसके बाद आप देख सकते हैं अभी जो है मैं इसके अंदर सेवन एक्स तक जूमिंग कर दी और इसके बाद फिर एक्स तक जूमिंग कर दी, नाइन एक्स और ये टेन एक्स तक मैंने जो है जूमिंग कर दी है, जो हमारा infinix note 30 5G mobile phone है। और वहीं जो दूसरी तरफ है infinix note 40 pro 5G mobile phone, ठीक है। दोनों की जो है वीडियो मैंने रोक दी है, अब वीडियो प्ले करके देख लेता हूँ और देख लेते हैं कि किसकी जूमिंग क्वालिटी कैसी है, वीडियो क्वालिटी में किसमें ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलती है। बाकी अभी देख सकते हैं दोनों में ही जो वीडियो तो अच्छी बनी है, बट देखने के हिसाब से जो कैमरे की क्वालिटी के हिसाब से जो वीडियो क्वालिटी है वो हमारे infinix note 40 pro 5G mobile phone के अंदर काफ़ी ज़्यादा बेटर मिलती है। अभी देख भी सकते हैं, मुझे देखने में काफ़ी ज़्यादा बेटर लग रही है इसकी camera क्वालिटी। Camera के अंदर जो डिटेल वगैरह है वो काफ़ी अच्छी आ रही है नोट 40 में, और नोट 30 में ज़्यादा जूम करने के बाद सिक्स सेवन एक्स जूम करने के बाद जो है थोड़ा सा जो है डल आ रहा है। बाकी देख सकते हैं ब्यूटी मोड इसके अंदर आपको मिलता नहीं है, पोर्ट्रेट मोड है, पोर्ट्रेट मोड में आपको जूमिंग इसमें मिलती नहीं है आपका इन्फिनिक्स नोट 30 में, लेकिन इसके अंदर आप टू एक्स तक जूम कर सकते हैं पोर्ट्रेट मोड में भी, तो ये मिलता है। पोर्ट्रेट मोड में भी हमने फोटो क्लिक कर लिया है पोर्ट्रेट मोड में, ठीक है ना, तो उसकी भी फोटो क्वालिटी काफ़ी अच्छी आई है, देख सकते हैं। तो इन्फिनिक्स नोट 30 में तो जूमिंग मिलती नहीं है पोर्ट्रेट में, नोट 40 में मिलती है हमें, तो उसकी जो है दोनों फोटो हमने क्लिक कर ली है और दोनों की फोटो क्वालिटी काफ़ी अच्छी आई है। चलिए Friends मोर के सेक्शन में आ जाते हैं। मोर के सेक्शन में आने के बाद स्लो मोशन का जो सेक्शन है उसमें और इसकी क्वालिटी चेक कर लेते हैं। देख सकते हैं इसके अंदर आप जो इन्फिनिक्स नोट 30 है उसके अंदर आप टू एक्स तक जूम कर सकते हैं और जो नोट 40 है उसके अंदर आप थ्री एक्स तक जूम कर सकते हैं। और इसके अंदर भी जो क्वालिटी है वो थोड़ी सी बेटर लग रही है हमारा जो इन्फिनिक्स नोट 30 है उसके मुकाबले। बाकी आपका जो सुपर night mode का सेक्शन है दोनों में ही एक्टिव कर लेते हैं और दोनों में ही आप टेन एक्स तक जूमिंग कर सकते हैं सुपर night mode में भी। बाकी दोनों की camera क्वालिटी के बारे में बात करें तो इन्फिनिक्स नोट 40 की camera क्वालिटी काफ़ी बेटर है। दोनों ही मोबाइल फ़ोन में सेम camera मिलता है, 108 मेगापिक्सल, 108 मेगापिक्सल, लेकिन जो हमारा infinix note 40 pro 5G mobile phone है उसके अंदर 108 मेगापिक्सल OIS camera मिल जाता है, जिसकी वजह से जो थोड़ी सी कलरिंग वगैरह काफ़ी बेटर है और काफ़ी अच्छा है, नया फ़ोन है इस वजह से। चलिए इसमें भी जैसा कि आप देख सकते हैं सुपर night mode का जो ऑप्शन मिल जाता है उसके अंदर भी मैंने काफ़ी सारी फोटोज़ वगैरह क्लिक कर लिया। अभी देख सकते हैं फोर एक्स में जो है जूम करके हमने फोटो क्लिक कर लिया है, ठीक है। इसके बाद फिर सिक्स एक्स के अंदर जो है जूम करके फोटो वगैरह क्लिक कर लेंगे, ठीक है। और अभी भी देख सकते हैं देखने में जो है क्वालिटी जो मुझे ज़्यादा बेटर लग रही है जो मेरा मोबाइल फ़ोन है infinix note 40 pro 5G mobile phone की। चलिए इसकी पूरी टेन एक्स तक जूमिंग करके जो है हम देख लेते हैं कि टेन एक्स तक जूमिंग करने के बाद कैसी क्या camera क्वालिटी आती है। तो टेन एक्स तक जूम करके मैंने कुछ फोटोज़ क्लिक कर लिए हैं, देख सकते हैं।
और जैसा कि अभी आप देख सकते हैं कुछ इस तरह के आपको फ़ोटो क्वालिटी मिल जाती है। और मैंने फ़ोटोज़ को एक्टिव कर लिया है और अब देख लेते हैं फ़ोटो क्वालिटी कैसी आती है। तो जैसा कि अभी आप देख सकते हैं फ़ोटो क्वालिटी ये देखा है, देखा जाए तो दोनों में से फ़ोटो क्वालिटी किसकी बेटर लग रही है आपको हमें ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में। बाकी मैं अपना ओपिनियन बताऊं, बाकी Friends मैं अपना ओपिनियन बताऊं तो मुझे जो है infinix note 30 5G mobile phone की camera क्वालिटी कुछ खास अच्छी नहीं लगी। infinix note 40 जो हमारा मोबाइल फ़ोन है उसकी camera क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बेटर लग रही है। infinix note 40 pro 5G mobile phone की camera क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बेटर लग रही है। अगर आप infinix note 30 5G mobile phone और BMW edition infinix note 40 pro 5G mobile phone में से कौन सा फ़ोन लेना चाहते हैं वो हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। बाकी मैं अपना ओपिनियन बताऊँ, मेरे हिसाब से आपको अभी इस टाइम 40 लेना चाहिए।
फ्रेंड देख सकते हैं camera कंपेयर करते करते जो है बारिश जो है काफ़ी तेज हो गई, इस वजह से छाता लेके बारिश वीडियो बनानी पड़ रही है। बाकी दोनों का हमने camera कंपैरिजन किया, मुझे जो है इसकी जूमिंग क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी जो हमारा infinix note 40 pro 5G mobile phone है। आपकी किसकी जूमिंग क्वालिटी अच्छी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। अगर आपके पास भी इन दोनों में से कोई सा भी फ़ोन हो तो अपना ओपिनियन हमें कमेंट बॉक्स में बताइए।